स्वागत है आपका अपने YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की आकलन कार्यपत्रक नंबर छः, जो कि Class 9 के लिए है। विषय आपका गणित है। डेट है जिसकी 28 सितंबर 2021। आप अपना नाम और अपनी कक्षा अध्यापक का नाम लिखेंगे। तो यहाँ पे आपको सामान्य निर्देश दे रखे हैं कि कार्यपत्रक आपकी 20 अंक की है, यानी 20 नंबर की है, और टोटल आपके 10 क्वेश्चन है। हर क्वेश्चन के सामने उस के मार्क्स लिखे हुए हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, संलग्न आकृति में ये जो आपको आकृति दे रखी है, इसमें आप देखिए जो एल है वो एम के पैरेलल है, और जो हमारा एम है यानी जो एन लाइन है वो एम के पैरेलल है, और ये जो टी है उसे ट्रांसवर्सल, एक ट्रांसवर्सल है हमारी तिर्यक रेखा है। ये जो हमारा एंगल 1 बन रहा है, एंगल 2 बन रहा है और एंगल 3 बन रहा है, ऐसे ही बन रहा है। इसमें भी आपको बताना है इनके बीच में क्या संबंध है। तो आपको पता है ये वाले जो एंगल्स है ये हमारे संगत कोण बना रहे हैं, और ये तीनों ही एक दूसरे के बराबर, यानी जब भी समांतर रेखाओं में जब तिर्यक रेखाओं से काटती है तो ये जो एंगल बनते हैं ये हमारे संगत कोण होते हैं। तो आप इसमें क्या लिखेंगे, संगत कोण लिख देंगे। तो आप लिख देंगे एंगल 1, एंगल 2 और एंगल 3 इक्वल्स टू संगत कोण। आप इसमें लिख देंगे ये हमारे ये संगत कोण है। फिर सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन हमें दे रखा है संलग्न आकृति, या जो आपको आकृति दे रखी है इसमें आप देखिए जो ए बी है वो हमारा सी डी के पैरेलल है, और जो हमारा ई एफ और जो हमारा ए बी सी डी के पैरेलल है, और सी डी हमारी ई एफ के पैरेलल है। आपको बताना है कि जो हमारे वाई और जेड हैं वो हमारे क्या हैं, रेशियो में दे रखे हैं। वाई का रेशियो वाई 3 और जेड हमारा 7 है, तो वाई 3 का रेशियो 7 बना रहा है। तो आपको एक्स का मान ज्ञात करना है, तो इजीली निकाल सकते हैं। तो चलिए इसका आंसर करते हैं। तो हमें दिया क्या है, हमें दे रखा है ए बी हमारा सी डी के समांतर है, सी डी हमारा ई एफ के समांतर है। हमें ज्ञात क्या करना है, हमें मान ज्ञात करना है एक्स का। हमने माना कि हमारा वाई है वो थ्री ए है, सेवन जेड हमारा वो सेवन ए है। अब ये वाई तो 3 दे रखा था, जेड हमें 7 दे रखा था, ए हमने कहाँ से लिया है, हम जाते हैं थ्री एक्स सेवन एक्स लगाते हैं, तो पर हमें तो इस बार एक्स की वैल्यू निकालनी है, तो हमने इसमें ए ले लिया। अब प्रमाण क्या करना है हमें कि ए बी पैरेलल है सी डी के, तो एक्स प्लस वाई हमारा, अ, 180 डिग्री कैसे होगा। अब, अब आप फिगर में देखेंगे तो ये एक्स और ये वाई है हमारा, ये दोनों हमारी एक ही तिर्यक रेखा में बन रहे हैं, तो इन दोनों का सम क्या होगा हमारा 180 डिग्री होगा। तो x प्लस वाई हमारा कितना होगा, 180 डिग्री होगा। तो y की वैल्यू क्या है हमारी थ्री ए है, हमने अभी निकाली, y हमारा थ्री ए है, तो x प्लस थ्री ए करेंगे तो 180 डिग्री के इक्वल होगा। वन थ्री ए यहाँ पे प्लस भी इधर आके माइनस में जाएगा, तो x equal to, 180 minus three A हो जाएगा। तो x की वैल्यू क्या आ गई, 180 माइनस थ्री ए। अब हमें पता है कि हमारा ए बी है वो सी डी के पैरेलल है, यानी समांतर है, सी डी हमारा ई एफ के समांतर है, ये हमें दिया हुआ है। अब ए बी हमारा समांतर है ई एफ के, हम कह सकते हैं अगर ए बी सी डी के समांतर है तो, और सी डी हमारा ई एफ के समांतर है, तो हमारा जो ए बी है वो सी ई एफ के भी समांतर है। तो हमारा जो ये हमारा जो एंगल एक्स बन रहा है वो हमारे एंगल जेड के इक्वल होगा, यानी ये एक्स बन रहा है, यहाँ पे जेड बन रहा है। तो ये कैसे बन रहे हैं, ये तिर्यक रेखा इन्हें काट रही है, तो ये हमारे एकांतर कोण बन रहे हैं। तो एक्स हमारा जेड के इक्वल होगा। एक्स की वैल्यू क्या दे रखी है हमें, one eighty minus three A, और हमने निकाली अभी one eighty minus three A. Z की वैल्यू हमारी सेवन ए थी, यहाँ पे माइनस का थ्री है, इधर आके प्लस का थ्री हो जाएगा, seven A plus three A करेंगे तो ten A, one eighty is equal to ten A, A ten के साथ मल्टीप्लाई में इधर आके डिवाइड हो जाएगा, तो वन एटी में टेन डिवाइड करेंगे, जीरो से जीरो कटा, ए की वैल्यू हमारी एटीन आ गई। अब हम इजीली निकाल सकते हैं एक्स की वैल्यू। हमें एक्स की वैल्यू क्या दे रखी थी, one eighty minus three A, A की वैल्यू क्या आ गई, एटीन रख दिया, थ्री एटीन ज़ा फिफ्टी फोर हो जाएगा, वन एटी में से फिफ्टी फोर माइनस करेंगे तो ये हमारा x is equal to one twenty six, यानी एक्स की वैल्यू हमारी वन ट्वेंटी सिक्स आ गई। तो आप इसे कर लेंगे आंसर में। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा, एम एन ओ में यदि N is equal to ninety degree है तो सबसे बड़ी भुजा लिखिए। तो आप इसका आंसर करेंगे। तो हमें दे रखा है M N O, N triangle M N O, तो हमें और उसमें एन हमारा नाइन्टी डिग्री ये हमें बता रखा है, तो एन हमारा नाइन्टी डिग्री पे बनेगा, तो एम को हम इधर और ओ को हम इधर भी लिख सकते हैं। तो ये वाली जो हमारा एक ट्रायंगल बना, आपको इसमें सबसे बड़ी भुजा बतानी है, तो ये नहीं लिखेंगे आप। सबसे बड़ी भुजा कौन सी है इसमें, आपको पता है हाइपोटेनस जो होती है वो सबसे बड़ी भुजा है, तो इसमें ये हमारी हाइपोटेनस सबसे बड़ी भुजा है, तो यानी एम ओ हमारी सबसे बड़ी भुजा है, तो आप इसमें एम ओ कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, यदि रेखाएँ पी क्यू और व आर एस एक दूसरे को बिंदु जी ओ पर प्रतिच्छेद करती है तो P O R R O Q पाँच का रेशो सात है, तो सभी कोण ज्ञात कीजिए। यानी आपको एक लाइन, दो लाइन दे रखी है जो कि प्रतिच्छेदी रेखा है, ये हमारी पी है, ये हमारी क्यू है, ये हमारी आर है, ये हमारी एस है। आपको ये बता रहा है कि जो पी ओ आर है वो हमारी और आर ओ क्यू है वो फाइव का रेशो सेवन है, तो हम फाइव को हम फाइव एक्स भी बोल सकते हैं और सेवन को हम सेवन एक्स मान लेते हैं, तो फाइव एक्स और सेवन एक्स। अब इन दोनों का अगर हम सम करेंगे, क्योंकि एक, एक लाइन पे बन रहे हैं, तो ये हमारी रैखिक युग्म से वन एटी डिग्री के इक्वल होंगे, तो five x plus seven x करेंगे तो हमारा वन एटी डिग्री आना चाहिए। तो आगे हम इसे सॉल्व करके बाकी एंगल्स निकालते हैं। तो ये दो प्रतिच्छेदी रेखा है, इसे पी ओ आर हमारा रेशो है आर ओ क्यू के, यानी फाइव रेशो सेवन है। तो माना हमने ट्रायंगल पी ओ आर है वो फाइव एक्स है, आर ओ क्यू हमने एस सेवन एक्स मान लिया। तो हमने प्रमाण क्या है, ट्रायंगल पी ओ आर और ट्रायंगल आर ओ क्यू का सम हमारा वन एटी डिग्री आना चाहिए। तो पी ओ आर को हमने फाइव एक्स माना था, आर ओ क्यू को हमने सेवन एक्स माना था, तो इन दोनों का सम क्या है हमारा वन एटी डिग्री आना चाहिए। और लिखेंगे रीज़न क्या, हम रैखिक युग्म five x plus seven x करेंगे तो twelve x equal to one eighty degree, x की वैल्यू हमारी वन एटी अपॉन में ट्वेल्व, तो एक्स की वैल्यू हमारी फिफ्टीन आ जाएगी। आगे हम एंगल अब ईजी से निकाल सकते हैं। अब जो हमारा पी ओ आर है वो हमारा फाइव एक्स था, एक्स की वैल्यू फिफ्टीन आ गई तो फाइव इंटू फिफ्टीन करेंगे तो seventy five degree. R O Q हमारा सेवन एक्स था, सेवन इंटू फिफ्टीन करेंगे तो वन हंड्रेड फाइव। तो हम देखते हैं जो हमारा फाइव एक्स ये हमारा था सेवेंटी फाइव डिग्री निकल गया, ये हमारा वन हंड्रेड फाइव डिग्री निकल गया। अब आप देखिए ये इसके अपोजिट है, यानी ये हमारा शीर्ष विमुख कोण है, तो ये भी हमारा सेवेंटी फाइव डिग्री होगा, और ये भी हमारा शीर्ष विमुख कोण है, तो ये भी हमारा वन हंड्रेड फाइव डिग्री होगा। तो हमने चारों एंगल निकाल लिए, हमें यही निकालना था। और आप यहाँ से लिख भी लेंगे एस ओ क्यू हमारा इक्वल हो जाएगा पी ओ आर के, पी ओ आर कितना है पचहत्तर डिग्री और पी ओ एस हमारा आर ओ क्यू के इक्वल हो जाएगा, ये हमारा एक सौ पाँच डिग्री। और कारण आप लिखेंगे शीर्ष विमुख कोण, तो ये कर लेंगे। ये आपका क्वेश्चन कंप्लीट होता है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है आपका, एक त्रिभुज पी क्यू आर में यदि पी क्यू पी आर के इक्वल है और क्यू पी आर आपकी थर्टी डिग्री है तो आपको पी क्यू आर का माप ज्ञात करना है। यानी एक ट्रायंगल आपका पी क्यू आर दे रखा है, ये पी है, ये क्यू है और ये आर. पी क्यू है आपकी जो पी आर के इक्वल है और क्यू पी आर यानी ये क्यू पी आर यानी ये वाला एंगल हमारा थर्टी डिग्री का है। आपको ये वाला एंगल फाइंड करना है और आप देखेंगे कि अगर हमारे ये दो साइड इक्वल है तो हमारा जो ये वाला और ये वाला एंगल है ये दोनों भी इक्वल होंगे, क्योंकि ये हमारी जो ती जब दो भुजाएं हमारी बराबर होती है तो उनके आ, उनके जो अपोजिट जो बनने वाले हमारे कोण होते हैं वो भी बराबर होते हैं। ये भी हमने देखा था, ये भी आपकी एक थ्योरम है। तो इस क्वेश्चन का आंसर करते हैं हम। हमें क्या निकालना है, हमें पी क्यू आर यानी कि ये वाले एंगल का माप निकालना है। तो चलिए करते हैं इसका आंसर। तो ये हमें दे रखा है पी क्यू आर और ये हमारे इसके इक्वल है और ये वाला हमें ये वाला इसके इक्वल हो जाएगा, ये हमारा थर्टी डिग्री है। हमें क्या निकालना है, पी क्यू आर निकालना है। तो आपको दिया क्या है, आप लिखेंगे दिया है पी क्यू हमारा पी आर के इक्वल है और क्यू पी आर हमारा थर्टी डिग्री का है। आप कह सकते हैं कि जो हमारा पी क्यू आर है वो पी आर क्यू यानी जो हमारा ये वाला एंगल है वो हमारे ये वाले एंगल से बीच में देखिए क्यू वाला एंगल और हमारा आर वाला एंगल इक्वल हो जाएंगे। अब आप लिखेंगे ट्रायंगल पी क्यू आर में, यानी हमारा जो पूरा ट्रायंगल है triangle P Q R, P Q R में आप देखेंगे हमारा एक तो पी क्यू आर बन रहा है, एक पी क्यू आर वाला एंगल बन रहा है, एक एंगल हमारा क्यू आर पी बन रहा है, एक एंगल हमारा क्यू पी आर बन रहा है और एक एंगल हमारा क्यू आर पी बन रहा है। इन तीनों का सम हमारा वन एटी डिग्री होगा, क्योंकि तीनों एंगल का सम कितना होता है, वन एटी डिग्री होता है। अब पी क्यू आर तो हमें निकालना है, क्यू पी आर हमें पता है थर्टी डिग्री होता है और पी क्यू पी आर हमारा ये इसके बराबर है, आपको पता है। आ, ये वाला हमारा जो एंगल है हमने बताया कि ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर है। हमने हमें ये वाला निकालना है तो हमने इसे भी ये वाला एंगल मान लिया, पी क्यू आर ही मान लिया, तो इसका दोनों तीनों का सम वन एटी डिग्री आएगा। अब यहाँ पे हमारा ये पी क्यू आर और पी क्यू आर तो टू पी क्यू आर हो जाएगा और थर्टी यहाँ पे प्लस में इधर आके माइनस हो जाएगा। वन एटी में से थर्टी माइनस करेंगे one fifty, two P Q R equal to one thirty हो जाएगा, टू यहाँ पे मल्टीप्लाई में इधर आके डिवाइड में हो जाएगा। तो पी क्यू आर की वैल्यू हमारी कितनी आ जाएगी, हमारी पी क्यू आर की वैल्यू आ जाएगी सेवेंटी फाइव डिग्री। तो ये जो हमारा एंगल है ये हमारा सेवेंटी फाइव डिग्री का हो जाएगा। और हमें अगर ये बोला होता तो हमारा ये भी सेवेंटी फाइव होता, सेवेंटी फाइव सेवेंटी फाइव हमारा हो जाता वन फिफ्टी और ये हमारा थर्टी, तो ये तीनों का सम हमारा वन एटी आ जाता। तो ईजिली हमने निकाल लिया। क्वेश्चन नंबर सिक्स करते हैं। सिद्ध कीजिए कि एक त्रिभुज के आंतरिक कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो आपको ये बताना है कि एक त्रिभुज है उसके आंतरिक कोण यानी तीन एंगल होते हैं, इन तीनों का सम वन एटी डिग्री के इक्वल होता है या नहीं। तो होता है, हमें पता है वन एटी डिग्री के इक्वल होता है, हमें बस सिद्ध करना है। तो ईजिली करते हैं इसे।
तो सबसे पहले आप एक ट्रायंगल बनाएंगे ए बी सी, इसमें एंगल वन, एंगल टू और एंगल थ्री लिखेंगे। आप हमें बताना है, दिया है हमें ए बी सी एक त्रिभुज है, सिद्ध क्या करना है हमें एंगल वन, एंगल टू और एंगल थ्री का सम वन एटी डिग्री के इक्वल है। अब यहाँ पे हमने एक रचना करी है, हमने पी क्यू एक लाइन ड्रॉ करी है, एक रेखाखंड खींचा है जो कि बी सी के समांतर है और ए से गुजरता हुआ है। अब हमें प्रम, हमें प्रमाण दे रखा है कि हमारा जो एंगल फोर है, एंगल वन और एंगल फाइव, अब देखिए ये तीनों इसी लाइन पे बन रहे हैं, तो इन तीनों का सम कितना हो जाएगा, वन एटी डिग्री होगा। कैसे, रैखिक युग्म से। तो ये हमारा इक्वेशन फर्स्ट हो जाएगी, सही हमारी समीकरण एक हो जाएगी। अब हमें पता है पी क्यू हमारा बी सी के पैरेलल है, यानी पी क्यू हमारा, ये जो पी क्यू लाइन है वो हमारी बी सी के समांतर है, तो इसमें जो ये वाली हमारी तिर्यक रेखा होगी, तो इसमें जो एंगल फाइव और एंगल थ्री बनेंगे ये हमारे एक दूसरे के बराबर होंगे। आ, कैसे बराबर होंगे, एकांतर कोण से बराबर होंगे। ये हमारे एंगल फाइव एंगल थ्री से एकांतर कोण से बराबर होंगे। तो हम एंगल थ्री को हम एंगल फाइव भी लिख सकते हैं क्योंकि ये हमें एक दूसरे के बराबर ही हैं। ऐसे हम अगर इधर देखें तो ये जो हमारा आ, ये पी क्यू बी सी के समांतर है और ये वाली हमारी तिर्यक रेखा है, तो एंगल फोर जो है वो हमारे एंगल टू के इक्वल है, यानी इसके बराबर है, तो ये भी हमारे एकांतर कोण से बराबर है, तो हम एंगल टू को एंगल फोर भी लिख सकते हैं। आगे हमें दे रखा है पी क्यू और बी सी में एंगल फोर हमारा एंगल टू के इक्वल है, एंगल फाइव हमारा एंगल थ्री के इक्वल है, ये हमारे एकांतर कोण रहे कोण बन रहे हैं। तो हमारी इक्वेशन वन, इक्वेशन टू और इक्वेशन थ्री से हमने देखा कि हमारा जो एंगल नंबर वन है, एंगल नंबर टू है जो कि एंगल नंबर फोर के इक्वल है, और एंगल नंबर थ्री है वो हमारा वन एटी डिग्री के इक्वल है, क्योंकि अगर हमने इसे एंगल टू को एंगल फोर ही ले लिया और एंगल थ्री को एंगल फाइव ले लिया तो ये हमारा इन तीनों का सम तो वन एटी डिग्री आया था, तो इसे हम एंगल फोर मान लें और इसे एंगल फाइव मान लें, तो angle four one five one eighty degree के इक्वल ही होगा। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। ये हमने सिद्ध कर दिया कि एंगल वन टू थ्री यानी त्रिभुज के जितने भी कोण होते हैं तीनों कोणों का सम वन एटी डिग्री के इक्वल होता है। सेवन क्वेश्चन है, ए बी सी एक त्रिभुज है जिसमें ए बी ए सी है। आप आप देखिए ए बी सी आपका एक त्रिभुज दे रखा है, तो हम इसे पहले साथ साथ समझ लेते हैं। ये हमारा ए बी सी है, ए बी सी हमारा एक त्रिभुज दे रखा है, ए बी हमारा ए सी के बराबर है, और जो हमारा पी और क्यू ऐसे बिंदु हैं जो ए बी और ए सी पर है, यानी ए बी पर एक बिंदु है और एक हमारा ए सी पे है। ये हमारा पी है, ये और क्यू है, और ये इन दोनों से जॉइंट हो रहे हैं। ए ए पी और ए क्यू बराबर है। आप आपका जो ए पी है वो हमारा और ए क्यू ये दोनों भी बराबर है। आपको सिद्ध करना है कि जो हमारा सी पी है और जो बी क्यू है वो हमारे बराबर है या नहीं, तो ये सिद्ध करना है। तो सेवन क्वेश्चन का आंसर करते हैं। तो हमें दिया हुआ है कि हमारा ए बी ए सी के बराबर है, ए बी ए सी के बराबर है और ए पी हमारा ए क्यू के बराबर है। तो हमें सिद्ध क्या करना है, हमारा जो सी पी है वो हमारा बी क्यू के बराबर है या नहीं। तो आप देखेंगे जो हमारा ए बी है वो ए सी के बराबर है। और हमारा अगर हम ए पी ए बी में से ए पी को घटा दें तो हमारा कितना बचेगा, बी पी बचेगा। और हम अगर हम ए सी में से ए क्यू को घटा दें तो हमारा कितना बचेगा, सी क्यू बचेगा। इतना सही बचेगा पार्ट, ये वाला पार्ट बचेगा, एक तो बी पी और एक हमारा ये सी क्यू बचेगा। तो ये हमारी इक्वेशन फर्स्ट हो जाएगी। अब ट्रायंगल आप देखेंगे, ट्रायंगल बी सी क्यू और ट्रायंगल बी सी पी में आ, जो हमारा ट्रायंगल बी सी क्यू बनेगा और एक ट्रायंगल हमारा बनेगा बी सी पी, ये दो ट्रायंगल बनेंगे हमारे। इसमें आप देखिए जो हमारा सी क्यू है, सी क्यू वो हमारा बी पी के बराबर होगा, क्योंकि हमारा ये अभी हमने देखा था समीकरण एक से हमने इसे सॉल्व करा है, यहाँ पे समीकरण एक से लिख लेंगे। बी सी हमारा बी सी के बराबर होगा, यहाँ पे हमारा, क्योंकि दोनों में हमारी एक ही है तो ये ओपनिस्ट हो जाएगी। और जो है ट्रायंगल बी सी क्यू है वो बी सी पी के बराबर हो जाएगा। तो ट्रायंगल बी सी क्यू है और हमारा जो ट्रायंगल एंगल हमारा बी सी पी है, यानी हमारा ये वाला एंगल है वो हमारा इस वाले एंगल के इक्वल हो जाएगा। कैसे इक्वल हो जाएगा, क्योंकि ये जो हमारी ये दो रेखाएं ये बराबर, यानी इन दोनों के जो अप, दो रेखाएं जब बराबर होती हैं तो उनके जो अपोजिट बनने वाले एंगल होते हैं वो भी बराबर होते हैं। तो इसमें आप रीज़न भी लिख सकते हैं, ए बी बराबर है ए सी के। तो हम कह सकते हैं triangle B C Q congruence यानी सर्वांगसम है ट्रायंगल बी सी पी के। और इसमें रूल कौन सा लग रहा है हमारा, एस ए एस यानी साइड एंगल साइड। और हम कह सकते हैं इससे सी पी हमारा बी क्यू के बराबर है सी पी सी टी से, यानी congruence part of corresponding part of congruent triangle से, यानी सी पी हमारा बी क्यू के इक्वल है, क्योंकि हमने सिद्ध कर दिया कि ये हमारा पूरा जो ट्रायंगल है वो हमारा कॉन्ग्रुएंट है, तो जो इसके सी पी और बी सी क्यू हमारे जो पार्ट्स होंगे वो भी इक्वल होंगे, यानी बराबर होंगे। तो ये आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, आपने सिद्ध कर दिया। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। ये जो आपको आकृति दे रखी है इसमें आपका ए बी है वो सी डी के पैरेलल है, सी डी आपका ई एफ के पैरेलल है और ई ए जो हमारी ये वाली लाइन बन रही है इसे हम साथ साथ बनाते हैं। ए बी हमारा सी डी के पैरेलल, सी डी हमारा ई एफ के पैरेलल है और जो ई ए यानी हमारी ये लाइन बन रही है, ये हमारी ए है, ये ई है, वो ए बी यानी इस लाइन के परपेंडिकुलर है, यानी ये वाला जो एंगल बन रहा है वो नाइन्टी डिग्री का बन रहा है। अब इसमें आपको ये हमारी एक तिर्यक रेखा है जो कि हमारा जो बी ई एफ है, यानी ये बी, ये ई और ये हमारा एफ, ये हमारा फिफ्टी फाइव डिग्री का एंगल बना रही है फिफ्टी है। तो आपको एक्स यानी ये वाला जो एंगल एक्स है और ये वाला जो एंगल वाई है और आपको जो ये वाला एंगल जेड है, आपको ये निकालना है। तो एक्स वाई जेड का मान ज्ञात करना है। तो चलिए करते हैं इसका आंसर। तो हमें पता है ए बी हमारा सी डी के पैरेलल है, सी डी हमारा ई एफ के पैरेलल है। हमें ज्ञात क्या करना है, एक्स वाई जेड। प्रमाण क्या है हमारे पास, ए बी सी डी के पैरेलल है, तो बी ए बी ई एक तिर्यक रेखा है, यानी हमारी जो ए बी है वो सी डी के पैरेलल हो, तो जो हमारी बी ई है वो एक तिर्यक रेखा होगी। देखिए ये जो एक तिर्यक रेखा है तो इसमें जो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल बन रहा है हमारा, ये एक दूसरे के बराबर होगा। कैसे बराबर होगा, संगत कोण से। एक्स और वाई हमारे संगत कोण बन रहे हैं तो एक्स और वाई हमारे बराबर होंगे, तो x is equal to Y हो जाएगा संगत कोण से। अब सी डी हमारा ई एफ के पैरेलल है और तब भी बी ई हमारी तिर्यक रेखा होगी।
अब यहाँ पे हमें सी डी दे रखा है और ई एफ दे रखा है, ये भी हमारी पैरेलल है और बी ई है हमारी, वो अभी भी तिर्यक रेखा है। अब इसमें देखिए हमारा एंगल वाई है और एंगल हमारा फिफ्टी फाइव है। इन दोनों का अगर हम सम करेंगे तो हमारा वन एटी के इक्वल होगा, क्योंकि तिर्यक रेखा की एक साइड पर बनने वाले कोण बराबर होता है, उनका सम वन एटी डिग्री के इक्वल होता है। तो आप रीज़न भी लिखेंगे यहाँ से, तिर्यक रेखा के ही कोण बने कोण, तो तिर्यक रेखा से बड़े कोण आपके वन एटी डिग्री के इक्वल होंगे। तो वाई प्लस फिफ्टी फाइव, तो फिफ्टी फाइव यहाँ पे प्लस का इधर आके माइनस कर जाएगा, वन एटी में से फिफ्टी फाइव माइनस करेंगे तो वन ट्वेंटी फाइव, तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई वन ट्वेंटी फाइव। हमें यहाँ पे देखा था कि हमारा एक्स इक्वल है वाई के, तो वाई हमारा कितना है वन ट्वेंटी फाइव, तो एक्स भी कितना आ जाएगा वन ट्वेंटी फाइव आ जाएगा संगत कोण से। तो आपका x equal to Y equal to one twenty five degree हमारा आंसर हो जाएगा। अब हमें क्या निकालना है, जेड निकालना है, तो हम जेड को भी देख लेते हैं। आपको बता रखा है ए बी हमारा सी डी के समांतर है, सी डी हमारा ई एफ के समांतर है। अगर आप देखा जाए तो हमारा जो ए बी है, ए बी है वो हमारे ई एफ के भी समांतर होगा, और जो हमारी टी है, हमारी जो ए ई है वो हमारी एक तिर्यक रेखा है। अब इसमें जो हमारा एंगल नाइन, ये हमारा नाइन्टी डिग्री का एंगल बन रहा है, ये हमारा एंगल जेड बन रहा है और ये हमारा फिफ्टी फाइव, यानी ये एक ही तिर्यक रेखा के एक ही साइड बने कोण है। तो इन तीनों का सम क्या हो जाएगा हमारा वन एटी डिग्री के इक्वल होगा। तो nineteen plus fifty five plus Z करेंगे तो हमारा फिफ्टी, हमारा वन एटी डिग्री के इक्वल होगा। नाइन्टी प्लस फिफ्टी फाइव करेंगे तो यहाँ पे आप रीज़न के साथ लिखेंगे ए बी सी डी के पैरेलल है, सी डी ई एफ के, तो ए बी हमारा ई एफ के समांतर होगा। तो ए बी ई एफ के है तो ए ई हमारी तिर्यक रेखा है, नब्बे plus Z plus fifty five degree करेंगे तो वन एटी डिग्री के इक्वल होगा, क्योंकि तिर्यक रेखा एक ही, तिर्यक रेखा के एक ही और बने कोण हमारे होते हैं ये। तो नाइन्टी प्लस फिफ्टी फाइव करेंगे तो वन फोर्टी फाइव आएगा, प्लस में Z equal to one eighty degree. Z की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारी one eighty minus one forty five, तो जेड की वैल्यू कितनी आ गई हमारी, तो ये हमारी जेड की वैल्यू कितनी आ जाएगी थर्टी फाइव डिग्री आ जाएगी। तो आप इसमें जेड की वैल्यू हमारी थर्टी फाइव आ गई, एक्स की वैल्यू हमारी वन ट्वेंटी फाइव और वाई की वैल्यू भी हमारी वन ट्वेंटी फाइव। तो हमने तीनों की वैल्यू निकालनी थी, हमने तीनों की वैल्यू निकाल दी। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है नाइन, दी गई आकृति में त्रिभुज ए बी सी, आपको जो त्रिभुज ए बी सी दे रखा है और डी बी सी यानी एक बड़ा त्रिभुज दे रखा है ए बी सी और एक छोटा त्रिभुज दे रखा है डी बी सी, ये दोनों हमारे, अब बात यह है कि ये दोनों बी सी पर बने हैं और दोनों ही हमारे समद्विबाहु त्रिभुज है। आपको दे रखा है ए और डी हमारे बी सी के एक ही तरफ है और ए डी को बी सी पर पी प्रतिच्छेद करने के लिए बढ़ाया गया है। आपको दर्शाना है कि, तो आपको दर्शाना है ट्रायंगल ए बी डी यानी ट्रायंगल ए बी डी, ये वाला ट्रायंगल हमारा ट्रायंगल ए बी डी और हमारा ट्रायंगल ए सी डी यानी ये वाला ट्रायंगल, ये हमारा इसके कॉन्ग्रुएंस यानी सर्वांगसम है यानी, और हमें दूसरे में क्या दर्शाना है ए बी पी एक ये वाला ट्रायंगल और हमारा ए सी पी ये वाला ट्रायंगल, पूरा ट्रायंगल इसके कॉन्ग्रुएंस यानी सर्वांगसम है या नहीं। तो करते हैं इसका आंसर।
तो हमें पता है ए बी हमारा ए सी के बराबर है और बी डी हमारा सी डी के बराबर है, इतना तो हमें पता ही है। तो हमें फर्स्ट में क्या दे रखा है, ट्रायंगल ए बी डी यानी ए बी डी ये वाला ट्रायंगल और ट्रायंगल ए सी डी ये वाला ट्रायंगल, ये इसके सर्वांगसम है यानी हमें ये सिद्ध करना है। तो आप देखेंगे ट्रायंगल ए डी में, यानी आप यहाँ से लिखेंगे ट्रायंगल ए बी डी और ट्रायंगल ए सी डी में ए बी हमारा ए सी के बराबर है, बी डी हमारा सी डी के बराबर है, ये भी हमें दिया है, ये भी हमें दिया है, और ए डी हमारा ए डी के बराबर है और ये हमारा उपन्यस्त है। तो ये आप लिख लेंगे। तो हम कह सकते हैं ट्रायंगल ए बी डी सर्वांगसम है ट्रायंगल ए सी डी के एस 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 यानी साइड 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 से। अब आप इसमें देखिए जो हमारा बी ए पी और सी ए पी है, यानी हमारा एक ट्रायंगल एंगल बन रहा है बी ए पी और सी ए पी, ये दो एंगल बन रहे हैं, ये हमारे बराबर होंगे सी पी सी टी से, यानी corresponding parts of congruent triangle से इक्वल होंगे। यानी अगर हमने सिद्ध कर दिया कि ये दो ट्रायंगल हमारे सर्वांगसम है तो इसके जो कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स होंगे वो भी हमारे बराबर होंगे। सेकंड में हमें क्या सिद्ध करना था, ए बी पी हमारा कॉन्ग्रुएंस है ए सी पी के है या नहीं, तो हमें दे रखा है ए बी पी और ए सी पी में ए पी हमारा ए पी के उपन्यस्त है, ए बी हमारा ए सी के इक्वल है, यानी हमें ये भी दे रखा था ए पी हमारा ए पी के कॉमन हो जाएगा, ये हमारा उपन्यस्त हो गया, ए बी हमारा ए सी के बराबर हो गया। और हमें क्या देना है, और हमें हम ऊपर से बी ए पी और सी ए पी वाला भी ले सकते हैं सी पी सी टी से, यानी बी ए पी हमारा सी ए पी के ऊपर है, हमने ऊपर समीकरण एक से इसे ले लिया। अब हम कह सकते हैं ट्रायंगल ए बी पी सर्वांगसम है ट्रायंगल ए सी पी के बाई साइड एंगल साइड। तो ये हमने दोनों ही सॉल्व कर लिया, हमें बस ये दो सॉल्व करने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है समकोण त्रिभुज ए बी सी में, यहाँ पे आपको एक समकोण त्रिभुज दे रखा है ए ए बी और सी, ये एक त्रिभुज दे रखा है, समकोण त्रिभुज आपको दे रखा है। इसमें एम आपका जो है वो कर्ण है ए बी का, यानी ए बी का ये कर्ण मध्य बिंदु है। सी को एम से जोड़ा जाता है, यानी सी हमारा एम से जोड़ा जा रहा है, ये सी एम से जोड़ा जा रहा है और एक बिंदु डी तक इस प्रकार बढ़ाया जाता है, यानी एम को जोड़ते हुए इतना बढ़ाया जाता है कि वो जो सी एम है हमारे डी एम के बराबर हो। अब बिंदु डी को हमने बी से जोड़ दिया, तो आपको फिगर भी दे रखा है, आपको बताना है कि हमारा ए एम सी है, यानी ए एम सी और B M D, A M C और बी एम डी, यानी ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल इसके सर्वांगसम होगा यानी। और आपको बताना है ट्रायंगल डी बी सी, यानी ये जो हमारा ट्रायंगल बन रहा है डी बी सी, ये नाइन्टी डिग्री के इक्वल होगा यानी, क्योंकि ये वाला हमारा नाइन्टी डिग्री का है तो हमारा ये भी नाइन्टी डिग्री का ही आ, कैसे होगा ये हमें निकाल के बताना है। तो हमें दिया है कि डी एम हमारा सी एम के बराबर है, बी एम हमारा ए एम के बराबर है। ट्रायंगल ए एम सी और ट्रायंगल बी एम डी में देखें तो ए एम सी और बी एम डी में ए एम ए बी हमारा बी एम के बराबर है, सी एम हमारा डी एम के बराबर है, यही हमें दिया हुआ है। और एंगल ए एम सी और जो हमारे एंगल ए एम सी यानी ये वाला एंगल और एंगल बी एम डी ये वाला एंगल इसके बराबर होगा, कैसे ये हमारे शीर्ष विमुख कोण हो जाएंगे, तो ये हमारा शीर्ष विमुख कोण से बराबर होगा। तो हम कह सकते हैं ट्रायंगल ए एम सी का सर्वांगसम है ट्रायंगल बी एम डी के एस ए एस यानी साइड एंगल साइड से ये बराबर होगा। अब और हम कह सकते हैं ए सी एम हमारे पी बी डी एम यानी हमें बता रखा है ए सी एम और बी डी एम, यानी ये वाला ये वाला एंगल और ये वाला एंगल हमारे बराबर होंगे, क्योंकि हमारे जो ये हमने ये वाला ट्रायंगल इस वाले ट्रायंगल के सर्वांगसम सिद्ध कर दिया, तो इसके जो कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट्स होंगे वो भी इक्वल होंगे। तो ये सी पी सी टी से इक्वल हो जाएगा। पर हमें ये भी बता रखा है जो ए सी एम और बी डी एम है वो एकांतर कोण है और एकांतर कोण बराबर होते हैं, अतः हम कह सकते हैं बी डी हमारा ए सी के पैरेलल है। यानी आप देखिए हमें ये बताया कि ये वाला एंगल हमारे ये वाले सॉरी हमें ये बताया कि हमारे ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बर, हमारे ये बराबर हुआ, तो ये हमारे आप देखिए एकांतर कोण बन रहे हैं, तो हम कह सकते हैं ए सी और हमारा बी डी हमारा समांतर है हमारी। तो ए सी और बी डी अगर हमारी समांतर होगी तो हमारा जो टैंग एंगल डी बी सी और angle A C B one eighty degree के इक्वल होगा, क्योंकि तिर्यक रेखा एक ही और बने कोण बराबर हो हमारे वन एटी डिग्री के इक्वल होते हैं। तो D B C A C B हमारा नाइन्टी डिग्री का है, तो वन एटी में से नाइन्टी माइनस करेंगे तो डी बी सी हमें निकालना था, वो भी हमारा नाइन्टी डिग्री का होगा। यानी हमें यही दे रखा था डी बी सी और ए सी बी, ये हमें पहले ही नाइन्टी डिग्री बता रखा था और ये हमें निकालना था। तो हम इन ये बी सी पर जो हमारी बन रहे हैं तो नाइन्टी और नाइन्टी अगर हम प्लस करेंगे तो हमारे वन एटी डिग्री के इक्वल होंगे, यानी इन दोनों का सम हमारे वन एटी डिग्री के इक्वल होगा। तो ये हमारा सिद्ध हो गया। आप इस क्वेश्चन का आंसर कर लेंगे अच्छे से, ये पूरा आपका आंसर हो जाएगा। तो आज की आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। आई होप आपको अच्छे से वर्कशीट समझ आ गई होगी। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और उसके बाद आने वाले बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको हर वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम से मिलती रहे। और ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। Thanks for watching video, bye bye guys.